हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ जो कोर्स आप कर सकते हैं ट्वेल्थ पास करने के बाद, चाहे आप साइंस साइड से करा है आप ट्वेल्थ, बायोलॉजी से करा है, COMMERCE से करा है या ARTS से करा है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं साइंस साइड की, PCM ग्रुप की, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ्स के साथ। आपके सामने पूरी लिस्ट मैंने दे रखी है, इसको आप देखें। सबसे बड़ी बात है बच्चों कि आपका इंटरेस्ट, आपकी रुचि किस तरफ है। अगर आप बीएससी करना चाहते हो, अगर टेक्नोलॉजी करना चाहते हो, उस हिसाब से आपको छांटना है। यहाँ आपको कुछ और मैं साइंस के कोर्सेज दिखा रहा हूँ जो कि ट्रेडिशनल कोर्सेज हैं, जो पहले से ही हमारे बच्चे चुनते आए हैं। तो इनको आपको देखना है और ध्यान से ये चुनना है कि किस में आपका इंटरेस्ट है, किस चीज़ को आप खुशी से करोगे। अगली स्लाइड देखिए, यहाँ पर आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी से जो बच्चों ने करा है ट्वेल्थ, उनके लिए बीएससी नर्सिंग, फार्मेसी, बहुत सारी चीज़ें हैं। आपने देखा है मेडिकल क्षेत्र का कोविड नाइन्टीन के बाद बहुत ज़्यादा बूम है, तो इनको भी आप देखें ठीक से। अगली जो लिस्ट आती है आर्ट साइड वालों की आती है, जिन्होंने ARTS से ट्वेल्थ को किया है। BA with literature, economics, psychology, sociology, political science. आजकल बहुत ज़्यादा साइकोलॉजी के ऊपर दिया जा रहा है ज़ोर स्कूलों में, तो इसको भी आप देख सकते हो। नेक्स्ट आपको दिखा रहे हैं हम ARTS के कुछ अलग कन्वेंशनल कोर्सेज से अलग, ट्रेडिशनल कोर्सेज से अलग कोर्सेज, मैनेजमेंट, इवेंट मैनेजमेंट, जैसे कि बहुत सारे इवेंट्स होते हैं आजकल, लोग अपनी शादियों के लिए रख लेते हैं इवेंट मैनेजर, तो इस तरह की ये कोर्सेज हैं, इनको आप देख सकते हैं। इसके अलावा अब मैं आपको COMMERCE साइड वालों के लिए बताऊंगा कि ट्वेल्थ के बाद उन लोगों के लिए क्या-क्या चीज़ें हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो आईएएस की प्रिपरेशन है, बीए एलएलबी है, सीए सीएस है। तो ये आपकी कितनी कैपेसिटी है इसके ऊपर डिपेंड करेगा। इसके अलावा COMMERCE साइड के लिए बैचलर ऑफ COMMERCE, ऑनर्स है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है, बहुत सारी चीज़ें। इसके अलावा आप अगर आप बैचलर ऑफ COMMERCE कर लेते हैं तो उसके बाद आप बैंकिंग सेक्टर के लिए ट्राई कर सकते हो, आईबीपीएस के लिए कर सकते हो, है ना। इसके बाद पैरामेडिकल कोर्सेज, ये उनके लिए मैं दे रहा हूँ जो कुछ अलग हटके सोच रख रहे हैं। तो वोकेशनल कोर्स जिसमें आपको डिप्लोमा करना है दो साल का और उसके बाद आप कोई ना कोई जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। ये ज़्यादातर आजकल बहुत ज़्यादा चलन में है, तो इन कोर्सेज़ पे भी आप एक बार नज़र डालिए, पॉज करके आप देखिए। नेशनल सेफ्टी एकेडमी, आजकल कितने ज़्यादा पैंडेमिक्स और प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो इसके ऊपर ये कोर्सेज़ आपको अवेलेबल हैं। इसके ऊपर आप अच्छे से नज़र डालिए। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड है तो ऑनलाइन जाइए, कहाँ ये कोर्स अवेलेबल है, इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हो। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।